हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब बढ़िया होंगे। तो फ्रेंड, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे तीन बेस्ट सिल्डेनाफिल टैबलेट के बारे में जो बाजार में सबसे ज़्यादा डिमांड में है या सबसे ज़्यादा बिकती हैं, और हम जानेंगे इन तीनों में बेस्ट टैबलेट कौन सा है। और वीडियो के लास्ट में मैं आपको बताऊंगा किस तरह से इसका इस्तेमाल करें कि इसका फ़ायदा भी दुगना हो और साइड इफेक्ट भी ना हो। बहुत से लोग में क्या प्रॉब्लम होता है कि साइड इफेक्ट देखने को मिल जाते हैं इस टैबलेट का इस्तेमाल करते ही। तो वीडियो को शुरू करने से पहले यदि आप वीडियो पर नए हो और वीडियो को पहली बार देख रहे हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि इस तरह के जब भी हम वीडियो डालें आप सभी के नोटिफिकेशन पहुंच सके। तो अब बात कर लेते हैं इन तीनों में सबसे बेस्ट टैबलेट कौन सी है। तो मैं आपको अपने दुकान या कस्टमर को जो तीन टैबलेट देता हूं उसके बारे में बताता हूं। तो सबसे जो अच्छा रिजल्ट है वो manforce 100 mg का टैबलेट जो है इसका रिजल्ट है। ये इस प्रकार के पैक में आपको मार्केट में मिल जाएगी। तो सबसे पहले इन तीनों टैबलेट के कंपोजिशन एंड जो रहता है MRP और कंपनी के नेम के बारे में जानेंगे और किस तरह से इसका इस्तेमाल करें कि साइड इफेक्ट ना हो, ये सब वीडियो के लास्ट में मैं आपको बताऊंगा। तो जान लेते हैं सबसे पहले इसमें जो रहता है manforce 100 mg का टैबलेट जो है, इसमें जो कॉम्बिनेशन होता है सिल्डेनाफिल टैबलेट का कॉम्बिनेशन होता है। ये जो रहता है मैनकाइंड कंपनी द्वारा बनाया जाता है और ये जो रहता है 4 टैबलेट की स्ट्रिप आती है। और अब बात कर लेते हैं ये कितने MRP की मार्केट में अवेलेबल है। तो ये जो है 255 MRP की मार्केट में अवेलेबल है। ये आसानी से आपको मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगा और जो मेडिकल स्टोर वाले जिससे इसको बेचते हैं तो ये 20 रुपये का पत्ता आपको मिल जाएगा मेडिकल स्टोर पर। और अब बात कर लेते हैं विगोरा जो है 50 mg का टैबलेट है। 50 mg और 100 mg दोनों के टैबलेट ये मार्केट में अवेलेबल है। ये जर्मन रेमेडीज कंपनी द्वारा बनाया जाता है। अगर इसकी MRP की बात करें तो इसकी MRP जो है 77 MRP में मार्केट में अवेलेबल है। ये आपको आसानी से 20-30 रुपये में मेडिकल पे मिल जाएगा। और अब बात कर लेते हैं अपने सिल्डेनाफिल सिट्रेट टैबलेट की, जो टैबलेट आती है विगोरेट के नाम से 100 mg की टैबलेट होती है। ये भी आपको मेडिकल स्टोर पे 20-30 रुपये मिल जाएगी। और अब बात कर लेते हैं अपने विगोरा 100 mg के बारे में, जो 100 mg की टैबलेट होती है। ये जर्मन रेमेडीज फार्मास्यूटिकल लिमिटेड द्वारा बनाया जाता है। इसकी MRP की बात कर ले तो इसकी MRP जो है 116 MRP में मार्केट में अवेलेबल है। और अब बात कर लेते हैं इन तीनों या चारों में सबसे बेस्ट टैबलेट कौन है। तो इन तीनों में जो सबसे ज़्यादा बेस्ट टैबलेट मानते हैं तो इसको सबसे ज़्यादा बेस्ट रिजल्ट जिसका होता है manforce 100 mg का बेस्ट रिजल्ट होता है, जो कस्टमर को बहुत ज़्यादा सूट करता है। बल्कि Vigora जो 100 mg का टैबलेट होता है ये कस्टमर को ज़्यादा सूट नहीं करता है, जबकि manforce जो टैबलेट है ये जो रहता है कस्टमर को कभी नहीं, जैसे जो साइड इफेक्ट होते हैं ये ज़्यादा साइड इफेक्ट नहीं करते हैं और कस्टमर को ज़्यादा से ज़्यादा सूट करते हैं। manforce 100 mg को रखते हैं कि जो manforce 100 mg का टैबलेट है मैनकाइंड कंपनी द्वारा बनाया जाता है, बहुत ही बेहतरीन ये टैबलेट माना जाता है। और जो दूसरे नंबर की टैबलेट है जो Vigora 100 mg का टैबलेट आता है, इसको हम रखते हैं। ये 100 mg का टैबलेट आपको मार्केट में मिल जाएगा, German remedies pharmaceutical private limited द्वारा बनाया गया है। और तीसरे नंबर पर हम रखते हैं सिल्डेनाफिल सिट्रेट टैबलेट को। इस टैबलेट की अगर MRP की बात कर लें तो इसकी MRP जो 130 MRP में मार्केट में अवेलेबल है और 4 टैबलेट की स्ट्रिप आती है। और इसका जो होता है ज़्यादा बेहतर रिजल्ट नहीं होता है। और आपको manforce और Vigora हर मेडिकल स्टोर पर आपको आसानी से मिल जाएगी। और अगर मान लीजिए ये दोनों टैबलेट आपको मेडिकल स्टोर पर नहीं मिलता है तो आप ये सिल्डेनाफिल टैबलेट का ये जो टैबलेट है 100 mg का विगोरेट के नाम से, इसको यूज कर सकते हैं। और अब बात कर लेते हैं इन सब टैबलेट को, जैसे इसमें से कौन सा टैबलेट यूज करें कि सबसे ज़्यादा जो है इसके साइड इफेक्ट ना हो। इसके लिए आपको कभी भी इसका लगातार इस्तेमाल नहीं करना है, चाहे वो 50 mg का टैबलेट हो या 100 mg का टैबलेट हो। जब भी इस्तेमाल करें तो 10 से 15 दिन का गैप देकर ही इस्तेमाल करें, तब आपको फ़ायदा ज़्यादा दिखेगा। और परमानेंट इन टैबलेट का यूज ना करें। और अगर आप लगातार इन टैबलेट्स का यूज करते हैं तो आपको ज़्यादा नुकसान हो सकता है। इसके बाद इसको खाने से एक प्रॉब्लम और होता है, इसको खाने से बहुत ज़्यादा हरासमेंट हो जाता है, क्योंकि यह टैबलेट जो रहता है बहुत ज़्यादा गर्मी करता है और शरीर में, इसलिए आपको खाने से आधा घंटा पहले मल्टी विटामिन कैप्सूल आप यूज कर सकते हैं। इससे आपको ज़्यादा आपको फ़ायदा होगा या डबल फ़ायदा होगा। और 20 से 30 एज वाले इस जो टैबलेट है इसका यूज एकदम ना करें, यानी ना के बराबर करें, क्योंकि मैं देखता हूँ 20 से 30 एज वाले इन टैबलेट का ज़्यादा यूज करते हैं और इन टैबलेट के साइड इफेक्ट के बारे में कोई नहीं सोचता है, बस इनको लेने से और इस्तेमाल करने से मतलब होता है। तो इसलिए इन टैबलेट को का यूज जो रहता है 10 से 15 दिन गैप देकर ही यूज करें। इफेक्ट होता है एकदम ना के बराबर दिखेगा। और इस टैबलेट को जो यूज करता है उसको बिना डॉक्टर की सलाह से इन टैबलेट का यूज नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये अंदर जाके चीज़ों को अफेक्ट करता है, यानी इफेक्ट करता है। तो इसको यूज करने से पहले डॉक्टर की सलाह अवश्य ले लें। और अगर आप ज़्यादा इरेक्टाइल डिसफंक्शन के शिकार हैं तो आप इसका यूज कर सकते हैं, इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और लगभग 90% लोग बिना डॉक्टर की सलाह से इसका यूज करते हैं, 10% लोग हैं जो केवल डॉक्टर की सलाह से इसका यूज करते हैं। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसमें सबसे बेहतर कौन है। तो इसमें जो सबसे बेहतर है manforce 100 mg का टैबलेट जो आता है, मैनकाइंड कंपनी द्वारा बनाया जाता है, ये सबसे बेहतर टैबलेट है, इसको आप यूज कर सकते हैं।
और जो दूसरे नंबर पर है वो Vigora 100 mg का टैबलेट है, इसको आप यूज कर सकते हैं। दूसरे नंबर पे ये टैबलेट मैं रखता हूँ। और तीसरे नंबर पे जो है सिडनाफिल सिट्रेट का टैबलेट है, इसको जो विगोरेट 100 के नाम से आता है, इसको मैं तीसरे नंबर पे रखता हूँ। ये दोनों टैबलेट ना मिलने पर आप इस टैबलेट को यूज कर सकते हैं। मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को शेयर जरूर करें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।